यहां मेरे भाई मलेशिया T20 सुफर सिरीज का दूसरा मुकाबला यहां से मैं कवर करने के लिए आयाँ देखो डबलू डबलू भर्सेस SOS के बीच मुकाबला खिला जाएगा देखो इन्वेस्ट कितना करना है देखो टेलीग्राम पे अपडेट करूँगा क्योंकि इतने बड़े सिरीज में भी फिक्सिंग का असर है देखो गरांड रूबल टीटेन जो अभी चल रहा था दो चार डेज पाले वहाँ पर पूरे पिलेयर बिख चुके थे पूरे के पूरे आठ टीम थे आठो पिलेयर सभी के सभी फिक्सिंग में इतना मतलब की चुतियापा सिरीज चला था क्या बोला जा फिर भी वहाँ से हम लोगोंने वीन किया था जैसे मैंने खेलने के लिए बोला वैसा लोजिक लगा कर इन से पहले दो मन्त फिर खेला गया था गरांड रूबल टीटेन वहाँ पर भी फूल फिक्सिंग चला था लेकिन यह जो सूपर सिरीज है मलिसिया का नामी ग्रामी सिरीज माना जाता है यहाँ पर यहाँ पर यहाँ लगता है कि फिक्सिंग ना हो क्योंकि इंटरनेशनल टाइप के पिलियर खिलते हैं लेकिन यहां पर भी देखो छोटा fixing चल रहा है छोटा fixing कैसे चल रहा है इन सब मेच में जो captain होते हैं वो international player captain नहीं होते हैं वो domestic captain होते हैं वो captain weeks आता है और उन से ये deal हो जाता है कि ये 2-3 player जो high selection उनके जगा ये गिनवाजी करने वाला है या फिर इनके जगा वो गिनवाजी नहीं करेगा दो-4 player जो कि international player fixing के घेरे पे नहीं रहेगा इतना याद रखना जो भी दोनों टीम के international player रहेगा वो fix नहीं रहेगा चल रहा है इनके बाद साफ हो जाएगा जो मैने कुछ player को जैसे नवीद आहमद गेनवाजी नहीं करेगा तो फिर वहाँ दिक्कत है एक एम उंगरी नाम से होगा अभी जो था player वो सायद अभी 19 रन मारकर रहेगा वो अगर जैदी गेनवाजी करता है इनके लाब एम पहले खेल रहे हैं तो हमारे टेली गराम चैनल को आपको जो आइन करना बहुत ज़्यादा जरूरी है क्योंकि वहाँ पर मिलेगा आपको final team जिस team से मैं खूद खिलता हूं इनके लाब जी यल का team, pitch report, pilling 11 याने एक सांधा team बनाने में जितने चीजों के आवा सकता होती है मिरे भाई सारा कुछ टेली गराम चैनल पे पर वाइड करता हूं तो आपको जो आइन करना किस परकार है जी है मरे भाई वीडियो के description में लिंक होगा या फिर्श्ट कोमेंट जो ता वहाँ पर लिंक होगा बुलू कलर में सवर्व समाजीक चवड़ासी उसी पर किलिक या मैंने टच करोगे सीधे हमारे टेली गराम चैनल 54.4 के सब्सक्राइबर के आसपास दिखेगा यह हमारा ओरिजिनल चैनल है बिल्कुल फिरी में टीम वेगरा हर अपडेट दिया जाता है तो आप असानी से फिरी में जोईन करो और फिरी का फाइदा उठा के जा सकते हो मैंने कुछ लोजिकल फिक्सिंग के तौर पे मैंने यहाँ पर यह टीम जो दिखा रहा हूँ यह फिक्सिंग के गेरे पर अगर जदी यह यहां से देखो यह और यह गिनबाजी कर गया तो समझ जाना मैच फूल फिक्सिंग है इतना याद रखना अनवीद अमद मैस मैंने समझाए वो वर्क करने वाला यह यहां से देखो मेरे भाई यहांसे देखो गे तो आपको नजर आएगा एक हान मलीक विकट केप्रिक से असलम खान मलीक है हाड हीटर है छक्के चौके पे दिल करता है सिंगल व alumna पर दिमाग यह नहीं लगाता है छक्के चौके पर डील करता है काफी बढ़ी आहाड इंटरनेशनल पिलियर है वही मलेसिया का तो इन बातों को आपको धिहान रखना सी अब दूसरा आता है सहीदुल्ला मली क्रिकेट करियर पर यह गिनवाजी करता था लेकिन अब जो यह गिनवाजी करना बंद कर दिया लेकिन बलेबाज काफी प्रोफर है ठीक ठाक खिलता 30-35 रण आपको करके देने की छमता रखता है मुहमत सहाधत रम लिये भी क्रिकेट करियर पर गिनवाजी करता था अभी भी करता पाट्टेम गिनवाजी ओफ विरेक गिनवाजी करता कर सकता है साथ में इंटरनेशनल पिलियर है इनका ख पारे सोट नीचे रखेगा फिर 40-45 रण पलस हो जाए 50 हो जाए तब फिर वहाँ रिस्क लगा यानि ये अपने लिए खिलता है याद रखना पार्ट टाम गिनवाजी भी करता है जमसी दक्तर एक टाम पे बहुत जादा केप्टन बीजी का परवल चुआइस हुआ करता थ चाहिए साथ में ओपन आके हार्ट हीटिंग करनी चाहिए फिक्सिंग वाले अब इस रीच चल रहा तो वहाँ का रिकोर्ड अगर जदी देखोगे तो आपको फालतुल नजरा गया इसलिए मैं रिकोर्ड नहीं दिखा रहा हूँ फिक्सिंग वाले मेच में किन से जिनको ज़्यादा मोका मिल रहा तो वही पर्दसन करा तो वहाँ का रिकोर्ड देखोगे पूरी तरह से लोस हो जाएगा मुहमर आमी रजीम इंटरनेशनल प्लेर है केप्टन बीसी का बढ़ियां 24 होगा फिक्सिंग वाले मेच में भी सायद ये फिक्स नहीं थे यह अपना काम क बात कि हार्ड इटिंग जरूर बले बाजी कर लेता लेकिन इनका मेन काम है मेरे भाई गिन बाजी कमाल का स्पिनर भाई केप्टन बीसी सिर्फ इस्पिन एटेक से आप दे सकते हो लेकिन इनका एक सूपर सिरी जो अभी कुछ टाइम पहले हुआ था चार मांथ पहले वहा आत में तावाला तोड़ बले बाजी करेगा तो ये दो केप्टन बीसी का ज्यादा बढ़िया चोईस होने बाला है वैसे ये भी पुरा नहीं है स्पिनर है मौमत फैजल लतीफ कई बार अपने आपको उपर बले बाजी के लिए आज आता है लेकिन अभी तक कुछ एसा च खान मलीक इनका देखो क्या है बले बाजी तो ये भी थोड़ा बहुत कर लेता है लेकिन इनका गेनबाजी एकसन जो रासित खान जैसा एकसन है और एसे एकसन वाले भाई बहुत जाबा बिक्टे ले जाता है तो रहीम खान मलीक को आप लोग पहस जानते भी होंगे नेशनल का अभी भी ये बले बाजी कुछ तक ये भी कर लेता है लेकिन गेनबाजी बहुत क्वालिटी पाबर पहले से स्टार्ट करेगा गेनबाजी डेथ में भी आ जाता है घजब का स्पिन गेनबाजी करता है नमबर वन इस्पिनर माना जाता है मलेसिया का अभी फिला से देखो कि यह वक्त के सहजाद बल्ले बाजी करेगा आपको हाड इटिंग करेगा कई कबार बिकट कीपरिंग के भूमिका में रह जाता है बाकी हाड इटिंग के लिए ही जाने जाते है शर्विन मुनियंडी इनके टीम का केप्टन भीसी का बवाल वाला चुवाई सोना च हिसी के लिए सबसे बड़ा दाविदार मुहमाल आमीर अजीम के उपर जाओगे आमीर खान मलीक के उपर या फिस सर्विन मुनियंडी ये चीज रहेगा सर्विन मुनियंडी आपको पता है वन डाउन बल्ले बाजी के लिए आना सी है और साथ में गेन बाजी चार उभर कर जे मुरली पाबर पले में अर्षा तक जड़ेगा या फिर पाबर पले में घर लओड जाएगा चोटा कत के हार रिटिंग अच्छा खेलता है इनसे पहले सीरीज में अच्छा खेला था अभी टीटेन सीरीज में फूल फूल ओफ रहे थे तो जी येल के लिए बढ़िया भी सिंग इनके बारे में नहीं बोले केप्टन दे देना आगबंद करके मुराद अली इनका भी वही बात है कितना ओबर करेगा क्या करेगा कहना मुश्किल वही से बल्ले बाज बनिया है चोथे नमर ये पाच्वी नमर पर बल्ले बाजी के लिए आना चीए और अगर जादा इंपोर्टन रहेगा चार उपर ये भी कंप्लीट करना चीए किसन कुमार अनन्थम ये चोटा मोटा सीरीज नहीं खेलता है ये जब भी खेलता है तो सूपर सीरीज खेलता है टी टवंटी और इनका में खासियत क्या है ये बॉंसर पर बॉंसर और वो भी सुलोवर आ रहता है कई कबार जीयल का ट्रंप काड ये सावित हम लोगों के लिए भी हुआ था जेट फजल पाबर पले का वेस्ट गिन बाजी करेगा पाबर पले का वेस्ट है कि हाया दुरान एक बणिया ओल्ड राउंडर हलांकी इनको गिन बाजी में कर दिया गया बले बाजी ये से डोमेस्टिक में अच्छा करते हैं आपको 25-30 कर सकता है चार ओबर फिर लेगी स्पीन गेन बाजी करेगा कमाल का ये भी इंटरनेशनल पलेर है तो दोनों टीम बहुँ जादा इस्ट्रोंगा दोनों टीमों के विज़ों मुकबला हुगा एक ठाटिक टकर हो सकता व पिर मेच आपको एक लाज जवाव देखने को मिलेगा अब चलिए देखते कोंबिनेशन क्या हुना ये इतने सारे बेश्ट है लेकिन बेश्ट मेंसे एक आरहा हमारा बेश्ट कॉनसा होगा चलिए देखते हैं लेकिन इससे पहले अग जदि हमारे यूट्यूप चैनल को लासर हमीर खानमलीग अब देखो मुराद अली के उपर मैं सोच रहा हूं भाई मुराद अली गेनवाजी करेगा के नहीं करेगा बाद में कि यह हमीर देद खाब बेष्ट गेनवाजी आद रखना भी टीटेन सीरीज में भी सिंग के तरफ से ही खेदा था अभी बेश्ट मुझे जो लग रहा है उनके उपर जा रहा है मुम्मद फैजल लतीब की हायाद दुरानी फिट ट्रिसाम रहीम खान मलीक अब ये देखो लाश्ट प्लियर जेट फजल को उपर जा सकते हो यहाँ से देखो की हामित का भी नाम आता है यहाँ पर मुराद अली का नाम आता भाई बल्लेबाजी सक्सम एसमली केसजाद मुहमद साधत रमली यहनु बहुत सारे बड़े-बड़े प्लियर है फिलाल मुझे जो बेतर लग रहा है मैं यहाँ से पिक कर लहाँ इसमें से सारे तो खिलेगा नहीं इसमें से जो नहीं खिलेगा उनको टीम से निकालेंगे जो नया बेस्ट पिलियर उनको टीम में डालेंगे दो केप्टन सब लोग मुहमद आमीर अजीम को उपर गया बुरा नहीं है भाई जाना भी चाहिए लेकिन भी सिंग से बेस्ट मुझे तो कोई नहीं लगता तो मैं भी सिंग को केप्टन सी दूगार भी सी मैं मुहमद आमीर अजीम को देने वाल हूँ इनके अलावे भी Captain Basic का अधर 24 ये आता है ये आता है ये तो काफी बेस्ट आता है भई उसके बाद थोड़ा low में ये आएगा ये आएगा ये भी आएगा तो इसा है फिलाल के लिए क्या करो मेरे भाई ये team save करकर रहा को इसमें जो भी change होगा आपको अबडेट कर दिया जाएगा कहाँ अपने टेलीगराम चैनल Domestic Pilling 11 पे तो आसा करते भगवान की किरपा से हम लोगों का रिजल्ड अच्छा जाए आप लोग भी भगवान से यही दुआ करो